नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का UnstoppableTRAINS में। तो दोस्तों, आज से मैं संडे सीरीज स्टार्ट कर रहा हूं और इस संडे सीरीज के माध्यम से मैं आपको हर संडे को एक सीरीज लेके आऊँगा और इस वीडियो में आपको मैं इंटरेस्टिंग टॉपिक के बारे में बताऊंगा और जो काफ़ी आपके लिए रोचक होगा और काफ़ी कुछ आपको देश के बारे में जानने को मिलेगा। तो आइए दोस्तों, शुरू करते हैं अपनी इस सीरीज का पहला वीडियो। तो आज हम इस वीडियो में जिस टॉपिक के बारे में बात करने वाले हैं दोस्तों, वो एक ऐसे खास गांव के बारे में बात करने वाले हैं अपने देश के, जो अपने आप में एक बहुत विशेषता रखता है। तो आइए दोस्तों, शुरू करते हैं अपने इस टॉपिक को। तो दोस्तों, आज हम जिस गांव की बात करने वाले हैं वो है लोंगवा गांव, जो कि नागालैंड के मोह डिस्ट्रिक्ट में मिलेगा आपको। तो ये देखिए, ये हमारा प्या-, प्यारा भारत और ये देखिए हमारा नागालैंड का मैप। और इसमें जो अगर मैं आपको इसको लोकेशन बता दूं तो जो नागालैंड एक जो की राजधानी कोहिमा है, कोहिमा से 380 किलोमीटर नॉर्थ ईस्ट की तरफ बसा यह सुंदर सा गांव लोंगवा है। और ये गांव जो है ये इंटर ईस्टर्न इंटरनेशनल बॉर्डर पर बसा हुआ है एकदम, जो Myanmar के साथ अपनी बाउंड्री को शेयर करता है। तो आइए दोस्तों, अब इस गांव के बारे में थोड़ा कुछ जानते हैं। तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो लोंगवा गांव है अपने आप में एक बहुत ही इंटरेस्टिंग गांव है, क्योंकि ये जो गांव है इस गांव के बीचों बीच से हमारी इंडिया और Myanmar की इंटरनेशनल बाउंड्री गुजरती है और इस गांव को दो पार्ट में बांट देती है। और इस गांव की एक विशेषता ये कि यहाँ के जो रहने वाले लोग हैं इनको दो नागरिकता मिली है, एक तो इंडिया की नागरिकता है इनके पास और एक Myanmar की नागरिकता है इनके पास। अगर इस गांव के पॉपुलेशन की बात की जाए तो अकॉर्डिंग 2011 का जो सेंसेक्स सर्वे था उसके हिसाब से यहाँ पे 732 फैमिलीज़ रहती है और उन फैमिलीज़ के 5132 लोग यहाँ पे रहते हैं। तो आप दोस्तों देख सकते हैं ये गांव कितना सुंदर पहाड़ों के ऊपर बसा हुआ है, जो अपने आप में एक आकर्षण का केंद्र बन जाता है और ये टूरिस्ट विजिट के लिए भी काफ़ी अच्छा माना जाता है। तो आप देख सकते हैं कि ये गांव कैसे कितना सुंदर रूप से बसा हुआ है और यहाँ की जो सड़कें हैं, ये, ये, ये एक्चुअली ये जो सड़कें हैं ये एक तरह से आप कह सकते हैं कि बाउंड्री का काम करती हैं वहाँ पे। तो आप कह सकते हैं एक तरफ Myanmar पड़ेगा और एक तरफ आपको इंडिया पड़ेगा। और यहाँ के जो अगर मैं ट्राइब्स की बात करूँ तो जो आपको दिख रहे होंगे तो ये कोन्याक नागा ट्राइब्स होते हैं, जो नागालैंड की सबसे बड़ी ट्राइबल्स की गिनती में आते हैं। अब मैं आपको थोड़ा सा ये बताना चाहूँगा कि ये जो कोन्याक नागा ट्राइब्स हैं इनका अपने आप में एक हिस्ट्री है। तो कोन्याक नागा ट्राइब्स का जो हिस्ट्री है आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये इनको एक तरह से हेड डाउन करने वाले ट्राइब्स कहा जाता था। इनका ये खासियत होता था कि ये जब कि-, कहीं पे लड़ाई होती थी तो जिस समुदाय से इनकी लड़ाई होती थी, जब ये जीत जाते थे तो जिसके ऊपर ये विजय हासिल करते थे तो ये उनका सर काट के उपहार के रूप में अपने कम्युनिटी के पास लेके आते थे जहाँ पे इनका वास होता था। तो यहाँ पे वो अपने कम्युनिटी के पास उनका सर काट के, इस वजह से ये ट्राइब्स काफ़ी खतरनाक मानी जाती थी और ये अपने आप में कहीं ना कहीं काफ़ी इंपॉर्टेंट रखता था इनके लिए और ये एक तरह से इनका एक कल्चर बसा हुआ था। वहाँ की लड़ाई के दौरान हेड काट, सर काट के अपने साथ उपहार के रूप में लेके आना। ये आप देख सकते हैं, ये वहाँ पे अपना उत्सव मनाते हुए, खुशी व्यक्त करते हुए ट्राइब्स हैं वहाँ पे। तो आप देख सकते हैं ट्राइब्स अपने आप में कितना खतरनाक और कितना ही अपने आप में इंटरेस्टिंग भी है और ये ट्राइब्स आज भी वहाँ पे आपको मौजूद मिलेंगे। अब दोस्तों, अब मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये जो कोनियन नागा ट्राइब्स हैं, इनका जो इस समय का जो संसाधन है, ये वहाँ पे आप हैंडीक्राफ्ट के माध्यम से खुद का एक अपना वहाँ के पहाड़ों का जो पेड़ों की चीज़ों को निकाल के, पत्थरों को काट के, वहाँ के जो छोटे-छोटे पत्थर हैं, क्राफ्ट हैं, उसको अपने रूप से तराश के और उसको अपने हिसाब से उसको ढाल के तराशते हैं और उसको मार्केट में इनको बेचते हैं। और यहाँ पे जो पर्यटन आते हैं, यहाँ की खूबसूरती देख के और यहाँ पे जो ये अपने हाथ से बनाए हुए चीज़ें हैं, आप देख सकते हैं कितना अच्छा और कितना आकर्षक दिख रहा है, तो इनको खरीदते हैं, फिर ये इनका जीवन यापन का साधन होता है। अब इस ट्राइब की एक खास बात मैं बताता हूँ कि इस ट्राइब का जो मुखिया होता है, इनको आंग कहते हैं। तो जो आंग है, ये यहाँ का किंग होता है और ये अभी भी किंग है। और इस किंग के घर की बेसिकली आपको इंटरेस्टिंग चीज़ आपको ये लगेगी कि जो किंग का जो घर है, इनके घर से ही इंटरनेशनल लाइन गुजरी है। तो मतलब आप कह सकते हैं कि एक तरह से कहा सकता है कि सुबह का नाश्ता ये इंडिया में करते हैं और रात का सोना इनको Myanmar में होता है। और इस किंग का ये इम्पोर्टेंस इस इनके लिए ये हो जाता है कि जो किंग का काम होता है वहाँ पे Nagaland में, ये जो lungwa गांव है, तो ये जो गांव का क्या कह सकते आप गांव के बारे में विकास को लेके जो योजनाएं हैं, वहाँ पे जो रोड का निर्माण है, स्कूल का निर्माण है, ज़रूरी चीज़ों का बस संसाधन वहाँ तक पहुँचाना है, तो ये सारी चीज़ें ये इस किंग का काम होता है कि वहाँ के लोकल गवर्नमेंट के पास जाते हैं और अपनी बात रखते हैं और उस गांव में चीज़ों को पहुँचवाते हैं और उस गांव का डेवलप के लिए बात करते हैं वहाँ के लोकल गवर्नमेंट से। अगर मैं आपको बात करूँ कि अगर इस गांव में घूमने का जो सबसे अच्छा समय माना जाता है तो ये अक्टूबर से मार्च का होता है। तो आप अक्टूबर के मार्च में आप इस गांव में विज़िट कर सकते हैं और यहाँ की सुंदरताओं को आप एकदम पास से देख सकते हैं। आप देख सकते हैं ये गांव अपने आप में कितना सुंदर बसा हुआ है। यहाँ की पहाड़ियाँ, यहाँ के लोग, यहाँ के ट्राइब्स, आपको काफ़ी कुछ जानने को मिलेगा। वहाँ के जनजीवन, वहाँ का रहन सहन, तमाम चीज़ें आपको जानने को मिलेगा। तो मैं आप लोगों से ये अपील करना चाहूँगा कि अगर आप कभी भी घूमने का प्लान बनाते हैं तो बाहरी देशों का तो ठीक है, आप जा सकते हैं, लेकिन पहले आप अपने देश को जानिए, उन अपने देश के संस्कृति को जानिए, अपने देश के कल्चर को जानिए कि आखिर हमारे देश में क्या-क्या विविधताएं हैं। तो इन सब चीज़ों को जानने के लिए आपको ऐसे तमाम जगह आपको मिलेंगे देश में घूमने के लिए, तो आप वहाँ पे जाके देख सकते हैं। और आप सोच सकते हैं कि अगर आप वहाँ पे जाएंगे तो आपके जाने से जो वहाँ का जो टूरिज्म है वो बढ़ेगा, वहाँ के जो ट्राइब्स हैं उनको संसाधन ज़्यादा मुहैया होगा और वो एक तरह से उनका एक लाइफ स्टाइल जो है वो काफ़ी अच्छा होगा और वो अच्छे से वहाँ पे रह सकेंगे। जो और तम और मैं आपको ये भी बताना चाहूँगा, इन ट्राइब्स के लिए सरकार भी बहुत सारे काम करती है, योजनाएँ करती हैं। और आप सभी को पता है आजकल तो ये हमारे ई मार्केट प्लेस में भी जो ट्राइबल्स एरिया में जो हाथ से क्राफ्ट बनाए जाते हैं, उनको भी ये बात चल रही है कि इनको ई मार्केट प्लेस पे लाया जाए और उन चीज़ों को सेल किया जाए ताकि उन लोगों का लाइफ स्टाइल ऊपर उठ सके और एक तरह से ये मुख्य धारा में जुड़ सके हमारे साथ। तो दोस्तों, मैं आप सभी को ये जाते जाते ये बताना चाहूँगा कि ये इस गांव का ये तमाम चीज़ें तो आप, आप देख ही रहे हैं, आपको काफ़ी कुछ सुनने को मिला ही होगा मेरे द्वारा। तो आप ये भी जानने की सोचिए कि ये लाइनें, बाउंड्रीज, इंटरनेशनल लाइन्स, ये सब बस एक एक आप कह सकते हैं एक ज्योग्राफिकल रीज़न हो सकता है, लेकिन अगर आप दिल से दिल अगर जहाँ पे मिल रहे हो तो ये तमाम बाउंड्रीज, लाइनें, ये कुछ नहीं मायने रखती है। क्योंकि आप देख सकते हैं कि दो देशों की बाउंड्री होने के बावजूद भी इनका दिल एक है और ये किस तरह से मिल के वहाँ पे रहते हैं, Myanmar और वहाँ जो lungwa गांव का, तो एक तरह से आप देख सकते हैं कि एक कितनी यूनिटी है इनके आपस में। तो आशा करता हूँ दोस्तों आपको इस गांव के बारे में काफ़ी कुछ जानकारी मिली होगी और आपको काफ़ी कुछ पता चला होगा लोंगवा डिस्ट्रिक्ट के बारे में। तो इसी नोट के साथ मैं इस वीडियो को समाप्त करता हूँ और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो अधिक से अधिक लाइक करें, शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए जय हिंद।